प्राचीन पद्धत के बारे में जागरुपता फैलाने के उद्धेस से हर सार 21 जून को अंतर राष्टी योगी दिवस मनाया जाता है आज गुर्जर छत्रिय समाज युवा गुरुप के द्वारा योगी सिछन आयोजित किया गया ठीक है फरत जी जो आज योगी दिन है उसके बारे में आपको क्या गएना है आज समस्तर पुचर से की घड़िया समाज सूरत अंजल अस्तर योगी की कांती भाई अबरे सूरत समाज के फ़मों सूरत मिस्तर साथ में हमने यहां के बुरुचर के फ़मों आगे वार और समस्तर नाती जो खास करके हमारे आने वाली युवा बेटी युवा दर आज हमने यहां पे योग का सिभीर जो रखा था उसमें कमसे कर वांसों से साथ सो युवा हों बाग लिया यहां पे युवा जो रखा आवान है कि आने वाले बीडी व्यसन है व्यसन मुक्त बने और आगे से यह योग में बोड़ी संख्या में जोईट वह वही अप्छप आवान करते हैं साथ ने योग जो है उसके लिए आज से 15-20-14 साल पुराला योग राइदुस तक लेशित आगे अगे पढ़ाया और साथ में रामदेव गुरु जी ने जो योग इंटेंडिस्टिनल लेवल पर अवे इसका बड़ा योग दाल है साथ ही बे 21 जून दोजा तो अधरात महली की मोधी सरकार आई मोधी सरकार ने उनाइट एक नेसल जिन्दल एस समीट में योग जो अपना में बुद्धूत स्वास्त की जो है उसका इंटरनेशनल लेवार के योग जी उसके डिग्लेर करवाया योग से पड़ा यूग का इंटरनेशनल लेवार के योग से खुद अपने आप अपने खुद डोक्तर बन सकते हैं सब यूवान के हम बोलते हैं कि मेक्सिमम संख्या में इसमें जुद्धे और लोगों को जोडने का गाम करें समस्तर गुचर सुद्र गढ़िया समाज स्वरोजों और यहां पे अमने जैसे किया है वेशे अपने समस्तर गुचर सुद्र गढ़िया समाज सब्सक्राइब दन्यावाल और समस्तर मीडिया टिंग दन्यावाल जी मेडम यहां जोस के बारो में आप क्या आप है हमारा गुजर्शेत्रिया कडिया करिवार ने स्टार्वेक्स टीवी न्यूज और स्टीवी न्यूज से मैं और मेरे साथ राउद रिपाटी है हम अभी आए है सरदार स्टीवी भावन में जो आज आंते रेर्टी योगा दिवस है तो इधर योगा का जो कारिकरम चल रहा है अभी आए है सम्रोज वारत के पतन जैली योग समीति के जो मेंबर से रिड़म उतने हम बात करेगी कि योगा के बारे में उसका क्या कहिना है नाम तो अमारु नाम स्वाथी दानाडे छे योग उमां कईके मानो आवटुद नाती योग छेई जीवननों मोटा मोटो स्वास्थिया अप्वावाणिंस पुझे योग तीना जामुनी जीवन स्वास्थ बने छे योग पुरु सदेय स्वामी राम 내용 महाराजी ने ज आरे पहला योग हता ज पन गुफामा जंगलमा पहाड़ोंमा पन एमने गरगर सुधि पोचाईलु छे, तो सदेय स्वामी राम 내용isis महाराजी ने आयोगन स्रे जाई जहे। जर गर गर तक जन जन तक पहुचारी ने बद्धाना जीवन ने स्वस्थ बनायू छे तो सदे स्वामी राम्डेव जिमाराज योग आपनू अर्वाजीन संस्कृती छे ने बहुँ सारों फाइदों छे योग थी और त्यारे बने तियां सुधी मोटापव वधारे छे जो पहस्ती का प्राणाया में होता है जो पहस्ती का प्राणाया हम स्पीड के साथ करें पहले कोई रोग होता है तो एक सान्ती से सामानिया गती के साथ 3 step में होता है, बाद में मध्यम गती के साथ और तीवरा गती के साथ अपने अपनी सक्ति अनुसार करना है और regular अभ्याद करने पर 100% कोई भी फैफ्रे के रोग है तो वो निकल जाता है, हमारा सरी स्वस्त बता है क्योंकि जब हम प्राणायाम करते हैं तो प्राण साथ व्यायाम हो जाता है तो हमारा सरी में डेश सारा ओक्सिजन बस्ति का प्राणायाम से जाता है और हमारे कोई भी प्रैंस ब्लोकेश हो जाती है, तो वहाँ तक ओक्सिजन पहच जाता है इसलिए Oxygen का ही मुख्यकार्या है हमारा स्रीट स्वस्थ रख न जो डीजर्ण सेल्स हो गये है वो वापस रीजर्ण हो जाता है और हमारी स्वस्थ में एनर्जी बढ़ा देता है रोग प्रतिकार्व सक्ति बढ़ा देता है तो फेबरे सबंदी कोई भी रोग है जैसे के सब्दी, चुपाम, एलर्जी, स्वास रोग, डम, गुरानानस, ला, साइनस कब सबंदी कहीं सारी बिमारिया होती है, वो 100% क्यों होती है, प्रानायाम और व्यायाम करने पार पतंजली योग बिट के बारे में मुझे कुछ नहीं कहना है, क्योंकि पूरे विश्व जानते ही है, अपने विश्व भारत के योग गुरू सदेश्वामी रामदेवजी महराज ने जो जन जन तक योग की जागरूती की, वर्षो से हमारे अर्वाचिन काल से वो तो चल ही रहा था, लेकिन उसको जोगाया है, जन जन तक महुचाया है, और अभी पूरे वर्ड में ये जागरूती हो ही चुकी है, आज 21 जून योगा दिवस पर आप सब एकठे, हम लोग सब एकठे हो ही गए है, एक भी घर ऐसा नहीं है, के हमारे भारत वर्ष में कोई बहार ना निकले हो, इतनी चागरूत दिलाने वाले पतंजली योग समिती के योग तुगरू सधे स्वामी रामदेवजी महराज का यथा कुरयत नंगे बाद इनके कार्यव मुनकिन हो सकता है, ना मुनकिन को भी मुनकिन बनाने वाले सधे स्वामी रामदेवजी महराज गोपोटी तो ये थे योग पसंजली से और हमने उसकी बात से आज जो योगा दिन का जो शुरुवात हुई है उसके लिए खुब को बदाई मैं स्थार में एक्टिव इन्यूट से जैरा टाक और साथ मैं राउल द्रिपाटी के साथ सर्दास्मूत्री भाउन से सोरत